दोस्तो बिग बॉस के सीजन 15 के लाइफ फीड में इस समय गर के अंदर करन कुंदरा उमर रियाज के सामने तेजस्वी की जमकर तारीफ करते वे दिखाई दे रहे हैं दरसल दोस्तो दोनों ही कंटेश्टेंड यानि की उमर और करन गार्डेन इरिया में बैट कर गर के अंदर हुए टास्क को लेकर आपस में बातचित करते हुए नजर आ रहे हैं इसी दोरान उमर रियाज ने करन से यह सिकायद की कि यार तू टास्क के दोरान हमारा तो फक्षी नहीं लेता है और उन दोनों के संचालन के साथ तू भी उनके साथ ही मिल जाता है यानि कि वो दोनों जैसा फैसला लेते हैं तो उनके साथ ही सहमत हो जाता है ये सुनके करन ने कहा कि यार भाई मैं अपनी तरफ से तो पूरी कोशिश करता हूँ और मैंने भी कल तुम्हें जीताने के लिए अपनी तरफ से बरपूर कोशिश किर थी और पहला राउंड तुम्हें जीताया भी था ये सुनने के बाद उमर ने कहा कि बात तो तुम्हारी ठीक है लेकिन इतने में करन ने कहा कि यार जिस तरीके से तेज़स्वी अपने मुद्दे को रखती है न वो तरीका मुझे काफी अच्छा लगता है और तेजस्वी का कम्यूनिकेशन मेट से काफी ज़दा अच्छा है मैं भले ही कहीं न कहीं मैनुफलेट हो जाता हूँ पर वो कभी भी किसी के साथ मैनुफलेट नहीं होती है उस बंदी का साफ रेता है बिल्कुल जो डिशीजन होता है और वो किसी भी प्रकार का कोई बेदबाऊ नहीं करती है हाला कि अभी तक तेजस्वी जैसे इसकल्स मेरे पास तो नहीं है लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मैं तेजस्वी जैसा संचालन कर सकूँ ये सारी बाते करन ने इसलिए उमर को बताई है क्योंकि हाली में घर के अंदर कावया पंजाबी आई थी और कावया पंजाबे ने करन कुंदरा को कहा था कि यार करन तुम ये क्या कर रहे हो तुम जैसा कर रहे हो वेसे तुम बिल्कुल भी नहीं हो बलकि तुम जैसे हो उसके अनुसार तो तुम गर के अंदर काफी कुछ कर सकते हो जिसके बाद पर आप करन कुंदर ने कहीं न कहीं सोच लिया है कि वो गर के अंदर अपने आप में काफी बड़ा बदलाव लाने वाले हैं खिर दोस्तों ये बदलाव किस तरीके का होगा ये तो देखना दिलचर्स होगा फिलाल दोस्तों करन की ये तेजस्वी के प्रतित तारीफ आपको कैसे लगी कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं यदि आप भी तेजस्वी और कारान के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूले हैं